Hello students, this is Praveen Kumar. आज हम स्टार्ट करेंगे SSC JE, DMRC, PSUज। आप, अ, जो भी JE लेवल एग्जाम अगर आप देते हैं और आप ELECTRONICS और ELECTRICAL के स्टूडेंट हैं, आप डिप्लोमा होल्डर हो सकते हैं, बीटेक होल्डर हो सकते हैं, तो आपके लिए ये लेक्चर्स काफ़ी यूजफुल होगा, क्योंकि Network Theory काफ़ी, अ, एक इम्पोर्टेंट, अ, सब्जेक्ट में से एक है और विदाउट Network Theory आप कोई भी सब्जेक्ट समझ नहीं पाएंगे, अ, इसके आगे का जो भी सब्जेक्ट है। ELECTRICAL में, अ, जो भी आपका एलिमेंट जो पढ़ते हैं बेसिक जो ELECTRICAL का, अ, जो सब्जेक्ट है उसमें Network Theory सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। और एग्जाम, अ, में अगर नंबर ऑफ क्वेश्चंस की बात करें तो सबसे ज़्यादा percentage of questions Network Theory से ही होता है। तो कहीं कहीं इसको नेटवर्क एनालिसिस बोल देते हैं, कहीं पे सर्किट थ्योरी बोल देते हैं, कहीं पे नेटवर्क एंड सर्किट थ्योरी बोल देते हैं। तो इसके नाम पे मत जाइएगा, जो इसके अंदर का सिलेबस है सबका सेम ही होता है। तो, अ, ELECTRICAL के लिए और ELECTRONICS ENGG दोनों के लिए कॉमन सब्जेक्ट है नेटवर्क एनालिसिस। तो आज हम, अ, ये सीरीज़ स्टार्ट कर रहे हैं और सीरीज़ का ये पहला लेक्चर है। तो नेटवर्क के अंदर जो हम, अ, पढ़ते हैं, ओम्स लॉ पढ़ते हैं, थेवेनिन थ्योरम, अ, सारे थ्योरम्स पढ़ते हैं, फिर, अ, ए एस सी एनालिसिस पढ़ते हैं, बहुत सारे मतलब छः सात चैप्टर इसके अंदर में है। तो एक एक करके हम आगे बढ़ेंगे। तो ये सारा जो लेक्चर्स है ये फ्री ऑफ कॉस्ट होगा यूट्यूब पे। तो आप अगर, अ, चैनल को सब्सक्राइब कर लेते हैं तो आपको Network Theory अगर थोड़ा सा बेसिक आपको आइडिया है या नहीं भी आइडिया है तो ये लेक्चर्स बहुत ही फ़ायदा पहुंचाएगा आपको, और आपको ये फील हो जाएगा कि जो हम सेमेस्टर क्लास में पढ़ते हैं या बीटेक में जो रेगुलर क्लास लेते हैं उसमें और इसमें कितना डिफरेंसेस है। ठीक है, बहुत ऐसे टॉपिक मिलेंगे जैसे ओम्स लॉ मिलेंगे तो हम लोग ओम्स लॉ में simple V equal to I R जानते हैं, लेकिन ओम्स लॉ टोटल सात फॉर्म में होते हैं। तो हम लोग आज ओम्स लॉ, आज तो नहीं, कल का लेक्चर्स में ओम्स लॉ आएगा। तो सबसे पहले रेजिस्टेंस क्या है। रेजिस्टेंस सिंपल रेजिस्टेंस नहीं होता है। रेजिस्टेंस पर अगर बात करें तो लगभग तीन घंटे भी कम है, और रेजिस्टेंस पे क्वेश्चंस कई सारे पूछ लेते हैं एग्जाम में, या वो ई ए सी का हो या गेट के लिए हम एग्जाम दे रहे हैं या कोई भी एग्जाम दे रहे हैं। तो बेसिक जो ELECTRICAL से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आप कोई भी अगर बीटेक करने जा रहे हैं या कोई एग्जाम दे रहे हैं तो वो सबसे पहले बेसिक पे ज़्यादा मतलब फोकस करती है कोई भी एग्जाम। चलिए, आ, हम लेक्चर्स की बात करें तो आज का लेक्चर नंबर वन है ये। और सबसे पहले अगर ELECTRICAL, आ, नाम आता है आपके सामने में तो ELECTRICAL, आ, जैसे स्टार्ट करेंगे वैसे हम लोग इलेक्ट्रॉन्स पे आ जाएंगे, क्योंकि इलेक्ट्रॉन्स के बिना ELECTRICAL कुछ है ही नहीं, क्योंकि ELECTRICAL मतलब होता है करंट, तो करंट चार्ज से मिलके ही बनती है। तो सबसे जो बेसिक क्वांटिटी है ELECTRICAL सर्किट में वो क्या होती है, चार्ज। तो हम लोग इलेवन ट्वेल्व में भी पढ़े हैं, एट, अ, और टेंथ में भी पढ़े हैं कि चार्ज क्या होती है। तो एक सिंपल है कि the basic quantity, uh, in ELECTRICAL circuit is charge, मतलब इससे छोटे लेवल पे हम डिस्कस नहीं करेंगे इस सब्जेक्ट में।
अगर हम जाते हैं ईडीसी में, एनालॉग में, तो हम वहाँ पे इसके नीचे भी बात करेंगे, इलेक्ट्रॉन्स की बात करेंगे, प्रोटॉन्स की बात करेंगे, तो हम पी एन जंक्शंस पढ़ेंगे। तो ईडी, ईडीसी में जाते हैं तो और डीप जाएंगे। लेकिन अगर हम ELECTRICAL सर्किट की बात करेंगे तो चार्ज से नीचे नहीं जाएंगे। तो आज का जो लेक्चर्स है नेटवर्क का, तो उसमें हम लोग चार्ज से ही स्टार्ट करते हैं। जब ईडीसी का लेक्चर्स आएगा तो चार्ज के नीचे भी जाएंगे, ठीक है। तो अगर इसकी बात करें तो ये बेसिक चीज़ें हैं कि ELECTRICAL सर्किट का सबसे बेसिक क्वांटिटी जो होता है वो होता है चार्ज, जिसका वैल्यू आप सबको पता होता है, वो एट्थ नाइन्थ टेंथ के बच्चों को भी पता होता है कि 1.6 point six into ten to the power minus nineteen coulomb. ये पूरा पूरा एक्यूरेट डाटा है। और आप इसको अगर आप चाहते हैं शॉर्टकट लिखना तो 1.6 लिख के आप काम चला सकते हैं। तो ये जो सी है ये पूरा इसके नाम कूलम्ब से, कभी कभी पूछ लेता है एग्जाम में कि चार्ज का एसआई यूनिट क्या होता है, तो कूलम्स। तो यहाँ से जो एग्जाम में क्वेश्चंस पूछेगा तो वो क्या पूछ सकता है, अगर आपको ये लगेगा कि ठीक है हम ये जान भी गए तो इससे हमें क्या फ़ायदा, तो इससे आपको एक फ़ायदा है कि ये पूछ सकता है कि एक एम्पियर करंट पास करने के लिए कितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन चाहिए। तो अब वहाँ पे जाके हमें कूलम्स पे ही आना पड़ेगा, क्योंकि क्या होता है हम आगे जब बढ़ेंगे तो हम जब करंट पे आएंगे तो आपको समझ में आएगा कि हम आ, क्या बात कर रहे थे। तो इसमें एक भी पॉइंट ऐसा नहीं है जो यूज का नहीं है। आपको लगता होगा कि हमें याद है, लेकिन आगे चलेंगे तो इसी के बेस पर कुछ क्वेश्चन ऐसा है जो आपके एग्जाम में पूछा जा चुका है, वो E S C level, GATE level तक पूछा जा चुका है सिर्फ इसके बेस पे, ठीक है। तो काफ़ी रिसर्च करने के बाद हम लोग कोई पीपीटी बनाते हैं, और ये सब इसलिए बनाते हैं कि आपको कोई चीज़ ढूंढना ना पड़े, हर चीज़ एक जगह मिल जाए, जिससे कि आपको कोई ज़्यादा रिसर्च नहीं करना पड़े, ठीक है। अब आता है जैसे चार्ज के बाद हम चार्ज बात करेंगे करंट की। तो करंट क्या होता है, एक फ्लो होता है। अब कभी-कभी सुनते हैं कि कब जब, जब कभी बाढ़ आता है तो बोलते हैं यहाँ पे पानी का जो करंट है वो ज़्यादा है। तो करंट एक कॉमन टर्म होता है जो किसी को पास जो करती है उसका स्पीड को करंट बोल देते हैं। जब ELECTRICAL सर्किट की बात करेंगे तो यहाँ पे चार्ज का जो फ्लो है उसको करंट बोल देते हैं। यानी अगर एक सेकंड में कितने कूलम्स ऑफ चार्ज आगे पास कर रहे हैं तो वो नंबर ऑफ कूलम्स जो है कितना पास किया टोटल चार्ज, उस पर करंट डिसाइड होता है। तो जैसे हम इसको बोल सकते हैं कि the flow of electrons is called current, clear है। तो अब तो आपको कोई एग्जाम ऐसा है नहीं कि जिसमें पूरा थ्योरी लिखना है, ssc je के मेंस में लिखना होता है तो उसमें इतना आसान नहीं पूछेगा, उसमें डेरिवेशंस पूछते हैं। तो करंट को समझना है तो आप सिंपल भाषा में समझ सकते हैं कि इलेक्ट्रॉन्स का जो फ्लो है उसको हम लोग करंट बोलते हैं। थोड़ा सा इसको अगर आते हैं मैथमेटिकल लैंग्वेज में बात करें अगर करंट को, तो वो ये है कि the time rate of change is also called as current. इसको और अलग भाषा बोल सकते हैं कि rate of change of charge, इसको बोल सकते हैं Rate of change of charge with respect to time, with respect to time, ये दोनों का एक ही मतलब हुआ। The time rate of change is also called a current, या हम लिख सकते हैं rate of change of charge with respect to time. अगर ये, अ, जो लाइन है इसको अगर हम मैथमेटिकल में लिखते हैं तो आप यहाँ से लिख सकते हैं I equal to D Q by D T. तो ये मैथमेटिकल टर्म में आ गया। और इसको, अ, क्यू का जो एस आई होता है वो होता है कूलम्ब और टाइम का होता है सेकेंड। तो कूलम्ब पर सेकेंड इसका हो गया यूनिट। और इसी को अगर, अ, और लेते हैं यूनिट, इसको एम्पियर में भी कहा गया है क्योंकि एम्पियर साइंटिस्ट का नाम था तो उसके नाम से भी यहाँ पे एम्पियर दे दिया गया है। तो कभी-कभी ऑब्जेक्टिव में अगर DMRC लेवल पे आते हैं, थोड़ा सा बेसिक लेवल पे आते हैं, तो वहाँ पे, अ, एम्पियर नहीं देख के कूलम्ब पर सेकेंड ऑप्शन दे देता है आपका, इसमें से करंट का कौन सा यूनिट होता है। तो हम लोग, अ, नॉर्मली एम्पियर एम्पियर बोलते बोलते जानते हैं कि एम्पियर ही होता है। वहाँ पे coulomb per second, coulomb into second, कुछ ना कुछ ऑप्शन में चेंज करके दे देगा, तो वहाँ पे आपको कंफ्यूज नहीं होना है। बस ये ध्यान रखना है कि क्यू बाई टी को बोलते हैं, अ, करंट। क्लियर है? तो यहाँ तक क्लियर होगा। अगर ये चीज़, अ, जो डेफिनेशन है ये कहाँ पे बेनिफिट पहुँचाती है, तो आपको थोड़ा सा मैथ का जो डिफ्रेंशिएशन है वो आना चाहिए। जैसे इसका कोई कहीं पे एक छोटा सा इक्वेशन पूछ लेगा, इक्वेशंस की बात करें, जैसे आपको, अ, ये दे दिया I T equal to three T square plus two T plus three, ये क्वेश्चंस में गिवन रहेगा। एक करंट है जो टी के फॉर्म में है, टी के वेरिएबल्स में है, और पूछ लेगा कि आप आई बताइए एट टी इक्वल टू थ्री, कि तीन सेकेंड पे, तीसरे सेकेंड पे करंट की वैल्यू क्या होगी। तो ये क्या है, ये करंट वेरिएबल है। करंट वेरिएबल क्या होता है वो हम आगे चर्चा करेंगे, ये बहुत डीप है। ये सब्जेक्ट अगर आपको समझ में आता है तो आप ELECTRICAL का 25% सिलेबस सिर्फ Network Theory से क्लियर हो जाएगा, क्योंकि हम जब मशीन पढ़ते हैं, पावर सिस्टम पढ़ते हैं, ट्रांसमिशन लाइन पढ़ते हैं, तो वहाँ पे जाने के बाद भी ये बेसिक नेटवर्क ही सब जगह काम आएगा आपको। तो इसलिए अगर ये सब्जेक्ट अगर क्लियर कर लेते हैं पूरे अच्छे से तो 15% क्वेश्चंस तो, अ, हर एग्जाम का इसी से आएगा, और बाकी जो अदर चैप्टर है, अ, अदर सब्जेक्ट भी है, उस सब्जेक्ट में ये काफ़ी अच्छा रोल निभाता है। अब ये करंट का एक, अ, दे दिया गया फॉर्म टी के फॉर्म में, और पूछ लिया गया कि, अ, करंट बताइए at T equal to three second, तो इसको कैसे सॉल्व करेंगे। तो ये जो फार्मूला हम लोग देखे थे आई इक्वल टू क्या, D Q by D T, इस पे चलेंगे। तो अगर यहाँ पे हम आई निकालते हैं तो क्या हो जाएगा, कर दिए डिफ्रेंशिएशन कर दीजिए इसका, तो d into three t square plus two t plus three by d t. अब यहाँ पे करेंगे I equal to, differentiation में क्या होता है कि जो पावर का वैल्यू है पीछे आके मल्टीप्लाई हो जाएगा, जो भी कांस्टेंट वैल्यू यहाँ पे, तो ये सिक्स टी हो जाएगा। यहाँ पे टी के पावर कुछ नहीं तो वन है, वन इंटू टू टू और टी टू वन माइनस वन जीरो, तो ये सिक्स टी प्लस टू हो गया। और हमें निकालना कहाँ पे है, टी इक्वल टू और थ्री पे, तो जहाँ जहाँ टी है वहाँ पे टी का वैल्यू पुट कर दीजिए, तो six multiply three plus two, तो ये इसका आ गया आंसर, इसका आ गया सॉरी बीस एम्पियर। तो क्लियर है। तो अगर ये फार्मूला हम अगर नहीं पता तो ये क्वेश्चंस नहीं पढ़ना पाएंगे, और जब क्वेश्चंस में ऐसा फॉर्म आ जाता है तो स्टूडेंट नॉर्मली डर जाते हैं कि पता नहीं क्या ये करंट कैसा पूछ लिया। तो ये current in the form of T दिया वेरिएबल, और टी के रूप में देखे और एक टी का वैल्यू दे दिया थ्री टू कुछ भी पूछे और आपको वहाँ पे करंट का वैल्यू पूछ लेगा। तो काफ़ी सिंपल से, अगर आपको डिफ्रेंशिएशन में दिक्कत आ रही है तो मैं एक बेसिक, अ, जो डिफ्रेंशिएशन है और मैं उस पर थोड़ा चर्चा कर दूंगा थोड़ा देर बाद लास्ट में जब लेक्चर खत्म होगी। नहीं तो आप और भी, अ, कोई फ्रेंड होंगे या कोई सर होंगे, आप उनसे हेल्प ले सकते हैं, या कोई बुक से भी देख के आप इसमें क्लास ले सकते हैं। तो ये काफ़ी बेसिक चीज़ें हैं डिफ्रेंशिएशंस। अगर हम एक छोटा सा ले फार्मूला, तो differentiation of x to the power n by अगर यहाँ पे डी एक्स करते हैं तो अगर इसको हमें, अ, सोल्व करना है तो ये एन पीछे आ जाएगा डिफ्रेंशिएशन में और एक्स को एक्स ही छोड़ देंगे और पावर एन माइनस एक घट जाता है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे टी स्क्वायर था तो टू पीछे आ गया, तो थ्री ऑलरेडी था ही, तो थ्री इंटू टू सिक्स हो गया था और टू माइनस वन वन, तो T to the power one को हम तो टी ही लिख सकते हैं, इसलिए हम यहाँ पे, अ, ये किए थे। क्लियर है। तो हम अभी बात कर रहे हैं करंट का। तो करंट क्या होता है, rate of change of charge with respect to time is called current. तो करंट हमें यहाँ पे क्लियर समझ में आ रहा है, और ये टॉपिक आगे जब जाएंगे तो और ज़्यादा बेहतर लगेगा हमें जब ये पूरा पूरा समझ में आएगा। अब आता है हमें कि करंट का जब, अ, चार्ज, अ, का जो फ्लो होता है उसको हम बोलते हैं करंट, लेकिन जब हम डायरेक्शंस लेते हैं करंट का तो वो उल्टा लेते हैं। जैसे केमिस्ट्री में करंट का जो, अ, डायरेक्शंस होता है और जो हम लोग यहाँ पे फिजिक्स की बात करते हैं, दोनों में रिवर्स की बात करते हैं। तो हम लोग जो एक्चुअल करंट का डायरेक्शंस होता है वो हम बात करते हैं केमिस्ट्री में, और फिजिक्स में बात करते हैं कन्वेंशनल करंट की। जैसे आप समझ लीजिए कि, आप यहाँ पे एक सर्किट लेते हैं, और क्या बोलते हैं कि, अ, करंट जो प्लस है वहाँ से करंट निकलती है। लेकिन केमिस्ट्री में क्या होता है कि निगेटिव से निकल के पॉजिटिव में आती है, और फिजिक्स में क्या ये पढ़ते हैं, प्लस से निकल के जाती है निगेटिव तरफ, क्योंकि फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होते हैं तो यहाँ पे फ्लो ऑफ प्रोटॉन्स है। तो ये जो डायरेक्शन है, ये डायरेक्शंस को बोलते हैं कन्वेंशनल करंट। तो जो हम फिजिक्स में बात करते हैं, आपका ELECTRICAL सर्किट में बात करते हैं, ये सारे हम लोग कन्वेंशनल करंट की बात करते हैं। तो ये आप दिमाग में सेट कर लीजिए कि जब भी हम, आ, कोई पूछे कि जो डायरेक्शंस हम यूज करते हैं करंट का, आ, वो क्या रियल है, तो लिए नहीं, हम लोग, आ, यहाँ पे कन्वेंशनल करंट यूज करके हम लोग क्या करते हैं, के वी एल और के सी एल का फार्मूला बनाते हैं। क्लियर है? तो के सी ये कई बार एग्जाम में पूछ चुका है ऑनलाइन नोट्स में कि के वी एल और के सी एल जो बनाते हैं उस किस करंट पे बनाते हैं, तो आपको सिंपल बोलना है ये कि कन्वेंशनल करंट पे बनाते हैं। ठीक है। अब, अब एक लाइन और आगे बढ़ते हैं कि अगर हमें जो यहाँ पे इसको बोलते हैं हम लोग ई एम एफ, इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स। आप ये सोच लीजिए कि किसी इलेक्ट्रॉन्स को एक जगह से दूसरे जगह अगर भेजना हो तो कोई एक एक्सटर्नल फोर्स चाहिए, तो वो फोर्स को क्या बोलते हैं, तो उस फोर्स को बोलते हैं, अ, इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स। तो इसमें यही सेकंड लाइन लिखा गया है कि to move the electrons from one point to other point, uh, in a particular directions, तो एक्सटर्नल फोर्स इज रिक्वायर्ड। तो जो ये एक्सटर्नल फोर्स रिक्वायर्ड है यही आपका होता है ई एम एफ। इसलिए कोई भी सर्किट में हम एक बैटरी लगा देते हैं ताकि जो सारे जो इलेक्ट्रॉन्स है उसका डायरेक्शंस एक, अ, पार्टिकुलर साइड में हो जाए कि ये यहाँ से चलती है और यहाँ से निकल के इसको यहीं पे आना है। आप एक तरह से इसको ऐसे मान सकते हैं कि कोई एक रैली क्या होती है कि जब सारे लोग एक डायरेक्शन में जाना शुरू कर दे या उसका एक पर्पस हो कि हम लोग किसी एक, अ, पेट्रोल के दाम बढ़ गई तो उसको अपोज करने के लिए, उसका विरोध दिखाने के लिए हम कोई एक फील्ड में इकट्ठा हुए हैं, या कहीं पे एक मेला लगा हुआ है तो सारे लोग जाते हैं मेला देखने के लिए। तो क्या हुआ, ये एक पर्पस से जाते हैं। तो जब सारे इलेक्ट्रॉन्स अगर एक साथ किसी एक पर्पस से आगे बढ़ रहे हैं एक डायरेक्शन में, तो उसी को हम बोलते हैं, अ, ई एम एफ। तो वो जो पर्पस है, अब यहाँ पे पर्पस क्या है, आपको पता है कि हर जो वायर है उसमें इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। अब उसी इलेक्ट्रॉन्स को, अ, डायरेक्शंस में एक में चेंज करना है तो उसके लिए हमें एक फोर्स चाहिए, उस फोर्स को बोलते हैं ई एम एफ। और ये जो आपका सेल होता है, जो बैटरी होता है, वो बैटरी ही को बोलते हैं ई एम एफ। क्लियर है? अब आता है आपका थर्ड लाइन कि in electrical circuit external force provided by E M F.
तो इसी को बोलते हैं ईएमएफ, इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स। और ये जो है आपका जो वोल्ट होता है, ये क्या होता है आपका, तो ये आपका D W by D Q होता है। जो यहाँ पे ईएमएफ जो होता है, इसका जो होता है यूनिट, इसको हम बोलते हैं वोल्ट। जो वोल्ट होता है अगर वो निकालना है तो कितना काम किया गया है क्यू के रिस्पेक्ट में, हम D Q, D W by D Q कर लेते हैं। तो जो डब्ल्यू है वो है आपका एनर्जी, तो इसको बोलते हैं जूल। और जो आपका चार्ज है, सॉरी ये क्यू है, तो क्यू को बोलते हैं हम लोग कुलम्ब। तो जूल पर कुलम्ब होता है आपका। वोल्ट को हम लोग जूल पर कुलम्ब भी लिख सकते हैं। तो ईएमएफ को हम लोग वोल्ट से शो करते हैं और जूलम पर सेकेंड यहाँ पे, आ, हम ये जूल पर आ, ये कुलम भी बोल सकते हैं या इसी को वोल्ट बोल सकते हैं। तो आपको यहाँ पर दो लाइन क्लियर हो गया कि एम्पियर भी बोल सकते हैं और कुलम पर सेकेंड भी बोल सकते हैं। ऐसे ही वोल्ट भी बोल सकते हैं आप, वोल्ट को हम लोग जूल पर, आ, कुलम भी बोल सकते हैं। तो ये सब पॉइंट बहुत ध्यान रखिएगा। हम सभी को पता होता है कि करंट का जो यूनिट होता है वो एम्पियर होता है, तो कुलम पर सेकंड भी तो होता है, ये भी ध्यान रखिएगा। और वोल्ट जो होता है, जो हम लोग वोल्टेज नापते हैं उसका यूनिट वोल्ट होता है, तो ठीक है वोल्ट भी होता है और उसी को हम लोग जूल पर कुलम भी बोलते हैं। तो ये भी पॉइंट क्लियर होना चाहिए। तो ऑब्जेक्टिव थोड़ा सा जो हम पढ़ते हैं उससे थोड़ा सा हट के होता है। क्लियर यहाँ तक? तो ये जो तीन लाइन था ये आपको क्लियर हो गया होगा। अब आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा और कि अब आता है पावर। तो हम लोग करंट को देख लिए, वोल्ट को देख लिए और थोड़ा सा एक पावर को देख लेते हैं। ये सब आपका एक बेसिक आ रहा है। जब हम एक रजिस्टर से स्टार्ट करेंगे, आपका जो सब्जेक्ट है वो स्टार्ट होता है रजिस्टर से। तो हम लोग पहले रजिस्टर से पहले उसका जो बेसिक चीज़ें हैं वो देख के जब आगे बढ़ेंगे तो वो टॉपिक पढ़ने में ज़्यादा मज़ा आएगा। क्लियर है? तो यहाँ पे है कि ये जो टाइम रेट ऑफ एनर्जी, ये भी आपका एक डेफिनेशन है कि पावर जो है, पावर किसको बोलते हैं, तो the time rate of energy is called power, या इसको ऐसे बोल सकते हैं कि power is rate of change of energy with respect to time. तो आप इसी लाइन को आप अपने लैंग्वेज में भी ऐसे भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और इसको जो डेफिनेशंस को जो है उसको अगर आप चाहते हैं मैथमेटिक्स में लिखना, तो क्या आपका पावर इक्वल टू ये जो आपका जो है एनर्जी डी डब्ल्यू को आप रिस्पेक्ट टू क्या आपका, सॉरी यहाँ पर रिस्पेक्ट टू टाइम नहीं, रिस्पेक्ट टू आपका ओ ये आ, यहाँ पे इस D W by D Q है, तो आप यहाँ पे ये आ, कर सकते हैं P equal to D W by D Q. इसका क्या मतलब हुआ कि हम यहाँ पे जो पावर है वो डब्ल्यू और क्यू के रिस्पेक्ट में कितना पावर एनर्जी कन्वर्ट हो रहा है कितने चार्ज के रिस्पेक्ट में, तो ये होता है आपका D W by D Q. तो अगर हम इसको डब्ल्यू को जो एनर्जी है उसको यूनिट हो गया जूल और क्यू का यूनिट हो गया आपका, सॉरी यहाँ पे क्यू नहीं, यहाँ पे टाइम होना चाहिए था, यहाँ पे मिस्टेक हो गया है, जो टाइपिंग मिस्टेक है यहाँ पे D W by D T, क्योंकि यहाँ पे जैसे रेट आएगा वैसे यहाँ पे टाइम आएगा, तो डी डब्ल्यू बाई यहाँ पे डी टी आ जाएगा। तो अब क्या करेंगे हम लोग कि पावर का जो है D W by D T है, इसको आप आ, अलग से लिख सकते हैं कि P equal to D W by D T, और डब्ल्यू का यूनिट होता है आपका जूल और टाइम का होता है आपका सेकेंड, तो जूल पर सेकेंड आपका हो गया पावर का यूनिट। अब यहाँ पे क्या कर सकते हैं कि हम लोग जो फार्मूला होता है P equal to V I, हम लोग इसको याद करते हैं। आप इसको यहाँ से प्रूव कर सकते हैं D W by D Q D T को, वो कैसे कर सकते हैं, आप इसको हम यहाँ पे लेकर आते हैं। तो D W by D T को हटा के हम यहाँ पे डी क्यू कर दे, और यही डी को अगर स्टार लिखा है तो यहाँ पे डी क्यू लगा के हम यहाँ पे डी टी कर दे। तो यहाँ पे हमें पी में कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए, क्योंकि पी इक्वल टू क्या है D W by D T, तो यहाँ पर भी D W by D T और डी क्यू डी क्यू अगर घट जाता है तो फिर तो आपका जो फार्मूला है वो तो यही बच जाएगा, पावर का फार्मूला बच जाएगा। अब यहाँ पे है क्या है कि D W by D Q को हम लोग क्या बोलते थे पिछले वाले जो टॉपिक पढ़े थे उसमें इसको हम भी बोले थे। जो वोल्टेज होता है वो D W by D Q होता है, जिसका हम लोग यूनिट क्या देखे थे जूल पर कुलम्ब, और इसका क्या देखे हैं D Q by D T, ये होता है आपका करंट। तो क्या हो गया यहाँ से power equal to V into I, तो इसका यूनिट होता है आपका जूल पर कुलम्ब, इसका होता है कुलम्ब पर सेकेंड, तो कुलम्ब से कुलम्ब कट जाएगा तो इसका यूनिट हो जाएगा जूल पर सेकेंड। तो यहाँ से हमारा पावर का यूनिट भी समझ में आ गया कि जूल पर सेकेंड होता है, आपका वोल्टेज का भी समझ में आ गया। यहाँ से तीन समझ में आपका आ गया कि एम्पियर क्या हो गया आपका क्या कुलम्ब पर सेकेंड, वोल्टेज का समझ में आ गया यहाँ पे जूल पर कुलम्ब, और पावर का समझ में आ गया जूल पर सेकेंड। तो ये तीनों को आप एक अच्छे नोट्स बना लीजिए जिससे कि याद रहे कि डायरेक्ट तो हमें ये याद रहता है कि पावर करंट वाट होता है, वोल्टेज का वोल्टेज होता है, करंट का एम्पियर होता है, लेकिन इसमें जब क्वेश्चन पूछेगा तब वहाँ पे आपको कन्फ्यूजन आएगा। तो ये फार्मूला भी याद रखना चाहिए आपको, और साथ साथ में इसका जो यूनिट है वो डबल यूनिट भी ध्यान रखना चाहिए आपको, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ से जो है जो एलिमेंट है वो दो टाइप का होता है, एक जो पावर डिलीवर करता है और एक पावर ऑब्जॉर्ब करता है। तो ये हम कैसे समझेंगे कि ये डिलीवर करने वाला एलिमेंट है या एब्जॉर्बिंग एलिमेंट है? तो अगर हम यहाँ पे ये देख लीजिए कि तो अगर यहाँ पे किसी प्लस से, अगर कोई बैटरी है उसके प्लस से करंट बाहर निकल रही है, मतलब है कि वो पावर जनरेट कर रही है, ये पावर जनरेट कर रही है, ये पावर सोर्स है ये। तो ये एनर्जी सोर्स है या एनर्जी एब्जॉर्बिंग है या एनर्जी डिलीवर है। तो ये आपका अगर किसी बैटरी के प्लस से अगर करंट बाहर निकल रही है तो वो क्या है, सोर्स है। और अगर किसी बैटरी पे आ, के प्लस पे करंट आ रही है तो वो क्या है, एब्जॉर्बिंग एलिमेंट है। तो यहाँ पे क्या होगा, ये एब्जॉर्बिंग एलिमेंट है और ये डिलीवर करने वाला एनर्जी ये एलिमेंट है। तो आपसे क्वेश्चन जब पूछेगा वो क्या पूछ लेगा, वो इस टाइप से पूछेगा कि सपोज कीजिए जैसे ये है, यहाँ पे करते हैं आपका ये क्वेश्चन है और यहाँ पे है आपका प्लस और यहाँ पे है माइनस और करंट यहाँ से इन कर रहा है। अब ये पूछ लेगा कि ये जो एलिमेंट है ये एलिमेंट एब्जॉर्बिंग एलिमेंट है या डिलीवर है, पावर एब्जॉर्ब करेगा पावर डिलीवर करेगा। तो आपको क्लियर समझ में आ जाएगा कि हमारा जो इसका जो प्लस है उस पर करंट इन कर रही है, मतलब ये आपका एब्जॉर्बर है। इसके जस्ट बगल में हम करते हैं कि अगर एक एलिमेंट है और इसका माइनस है और यहाँ पे प्लस है और प्लस से करंट बाहर निकली है और माइनस में इन हुआ है, तो ये क्या है आपका, ये पावर जनरेटर है या पावर यहाँ पे डिलीवर करेगा।
तो एब्जॉर्बिंग पावर है या डिलीवरिंग पावर है, तो ये क्लियर करने के लिए आपको बस एक पॉइंट जानना है कि अगर उस एलिमेंट के प्लस से करंट बाहर आ रही है तो वो हमारा एक जनरेटर है या पावर डिलीवर करेगा। अगर प्लस, अ, एलिमेंट का जो प्लस साइन है, अ, वहाँ पे करंट अगर आ रही है तो ये एब्जॉर्ब करेगा और प्लस से जा रही है तो डिलीवर करेगा। बस ये दो लाइन को कंफ्यूजन नहीं करना है। ये दो लाइन को यहाँ लिखा भी गया है, when current is entering into positive terminal, uh, element is absorbing power, और दूसरा क्या है आपका, uh, when current is leaving from positive terminal element, तो वो क्या होगा, अगर पॉजिटिव से अगर ये लीव कर रहा है तो ये डिलीवर करेगा पावर को, अगर प्लस से इन कर रहा है तो एब्जॉर्ब करेगा। बस इतना लाइन ध्यान रखना है। इस पे क्वेश्चंस पूछे जा चुके हैं, तो मैं जो नेक्स्ट लेक्चर्स होगा उसमें मैं कुछ क्वेश्चंस करवाऊंगा जिसमें आपसे, आ, कुछ कुछ क्वेश्चंस होगा सामने में लेके आएंगे और उसमें हमें पूछा जाएगा एक्टिव है, पैसिव है, बायलैटरल है, यूनिलैटरल है, आ, एक्टिव है, पैसिव है, मतलब बहुत क्वेश्चन पूछते हैं वहाँ पे, ये पावर एब्जॉर्बिंग है या पावर डिलीवर है। तो उसमें हम क्वेश्चन जब करेंगे तो वहाँ पे एक टॉपिक ये भी बन के आएगा। क्लियर है? यहाँ तक क्लियर हो गया होगा कि पावर एब्जॉर्बिंग है या पावर डिलीवर है। अब आता है आपका क्लासिफिकेशंस ऑफ एलिमेंट। तो पूरे Network Theory में टोटल पांच एलिमेंट हमें पढ़ने होते हैं। उसमें आपका पहला रेजिस्टेंस, इंडक्टर और कैपेसिटर, यानी रजिस्टर, इंडक्टर, कैपेसिटर और एक करंट और एक वोल्टेज सोर्स। तो ये पांच एलिमेंट है और ये पांचों एलिमेंट पे पूरा Network Theory समाप्त हो जाएगा। तो जब तक ये पांच एलिमेंट के बारे में हम अच्छे से नहीं समझ लेते हैं तब तक हम Network Theory को हम नहीं समझ पाएंगे। तो इसलिए ज़्यादा ज़रूरी है कि हम ये एलिमेंट को समझ ले पहले, क्योंकि इसी एलिमेंट का यूज कर करके कर करके आपका पूरा, अ, Network Theory समाप्त हो गया है। और आगे भी आप अगर electrical engineering से बिलोंग करते हैं तो आगे भी बस यही चीज़ें पे पूरा ELECTRICAL का जो बेस है वो यही पांच एलिमेंट पे है। क्लियर है? अब आता है आपका कि क्लासिफिकेशंस ऑफ एलिमेंट। तो पूरे एलिमेंट को, अ, पांच, अ, तरह से डिवाइड किया गया है, मतलब पांच बेस पे। वो एलिमेंट एक्टिव है या पैसिव। पहला पॉइंट ये है कि हमसे पूछा था एग्जाम में कि इसमें से कौन सा एक्टिव एलिमेंट है, कौन सा पैसिव एलिमेंट है। उसमें चार ऑप्शन दिया रहेगा और पूछेगा इसमें से एक्टिव एलिमेंट कौन है, या कभी-कभी ऑप्शन दे दिया जाएगा इसमें से कि पैसिव कौन है। तो यानी एलिमेंट को एक्टिव पैसिव के बेस पर भी डिवाइड किया जाता है। फिर दूसरा होता है कि वो जो एलिमेंट है वो लीनियर है कि नॉन लीनियर है, यह भी एक क्वेश्चन बन जाता है। उसमें ऑप्शन चार दिया रहेगा और पूछा जाएगा इसमें से कौन सा एलिमेंट लीनियर एलिमेंट है। फिर आता है आपका कि यूनिडायरेक्शनल से या बाई डायरेक्शनल से, ये सब एलिमेंट का प्रॉपर्टीज है। तो इस, इस प्रॉपर्टीज पर एलिमेंट को कैटेगराइज किया गया है, उसको बांट दिया गया है। अब क्या है कि जो एलिमेंट है वो टाइम वेरिएंट है या टाइम इनवेरिएंट है।
फिर है आपका कि जो सर्किट है वो लम्प्ड है सर्किट है या डिस्ट्रीब्यूटेड सर्किट है। तो ये इसका एक एक करके हम पहले पार्ट, पांचों पार्ट को समझ लेंगे। तो वो हम जब एलिमेंट की चर्चा करेंगे तो उसके साथ साथ आपका एक्टिव पैसिव, ये आपका linear non linear, unidirectionals, bidirectionals, time variant, invariant, lumped and distributed, ये सब का चर्चा उसी के साथ साथ करेंगे हम जब एलिमेंट स्टार्ट करेंगे। तो नेक्स्ट जो क्लास होगा उसमें हम एलिमेंट का एक एलिमेंट पढ़ेंगे, रजिस्टर, और उस रजिस्टर को हम लेके चलेंगे ये पांचों कैटेगरी के बेस पे कि उसको हम किस तरह से समझ सकते हैं कि लीनियर है, नॉन लीनियर है, एक्टिव है, पैसिव है, यूनिडायरेक्शनल है, बायडायरेक्शनल है, हम सब समझेंगे एक एलिमेंट को एग्जाम्पल बना के। क्लियर है? तो अभी आप ये इतना जान लीजिए कि जो एलिमेंट है वो पांच कैटेगरी में बांटा गया है, मतलब पांच प्रॉपर्टीज के बेस पर उसको बांटा गया है, और पांचों प्रॉपर्टीज में दो दो चीज़ें हैं और ये दोनों में से एग्जाम में पूछा जाता है। और कैसे पूछते हैं एग्जाम में, वो क्वेश्चंस का जब सीरीज चलेगा इसी में जब कुछ टॉपिक पढ़ा लेते हैं, जब टॉप-, कुछ टॉपिक यहाँ पे जब कवर हो जाएगा, फिर हम क्वेश्चन जब लेके आएंगे तो उसमें ये जितनी भी थ्योरी है उसका कंसेप्ट वहाँ पे यूज होगा। क्योंकि अभी हम डायरेक्ट अगर क्वेश्चन शुरू कर दें तो आप लोग को बहुत कन्फ्यूजन हो जाएगा कि जो टॉपिक हम पढ़े ही नहीं है और उसी से हम क्वेश्चन पूछने लग जाएं तो आपको लगेगा कि पता नहीं क्या पूछ रहे हैं, तो हम सभी सुने भी नहीं है। तो इसलिए हम सोच रहे थे कि पहले कुछ एलिमेंट बता दें, कुछ बेसिक बता दें, फिर हम क्वेश्चंस लेके जब आएंगे तो हम जब कुछ समझाएंगे तो आपको समझ में आने लगेगा। क्लियर यहाँ तक? अब आता है कि हम अगर एक्टिव और पैसिव को समझें तो कैसे समझ सकते हैं। तो एक्टिव एलिमेंट वो एलिमेंट होता है जो एनर्जी डिलीवर कर सकता है। तो देख लिखा हुआ है कि when the element is capable of deliver energy for long time. अब यहाँ पे डिलीवर एनर्जी करके भी छोड़ सकते थे, लेकिन यहाँ पे लॉन्ग टाइम लिखने की क्या नीड है? ये इसलिए नीड है कि कई बार ssc je का जो कन्वेंशनल एग्जाम होता है उसमें पूछ लेता है कि कैपेसिटर जो है वो एक्टिव है या पैसिव है। अगर एक्टिव है तो क्यों है और पैसिव है तो क्यों है। या इंटरव्यू में पूछ लेते हैं क्वेश्चंस कई बार आपका कि आप पहले बताइए एक्टिव और पैसिव क्या होती है, और जब आप डेफिनेशन दोगे और आप ये बता दोगे कि when the element is capable of delivery energy is called active element, तो वो आपको वहीं पे फंसा देंगे। कैसे फंसाएंगे? वैसे फंसाएंगे कि एक कैपेसिटर जो एलिमेंट होता है वो एनर्जी स्टोर करती है बहुत ही थोड़े समय के लिए, मतलब मिली सेकेंड में भी एनर्जी स्टोर करती है। तो अब क्या है कि स्टोर तो एनर्जी वो भी की, लेकिन उसको हम बोलते हैं पैसिव एलिमेंट। अगर आप डिफिनीशंस को यहीं पे आकर रोक दोगे तो आपके डेफिनेशंस में कैपेसिटर भी इंक्लूड हो जाएगा जो कि है पैसिव, और आपके डेफिनेशन से वो हो रहा है एक्टिव, तो आपको वो वहीं पे निगेटिव मार्क्स कर देगा। अगर आप यहाँ पे लॉन्ग टाइम दे रहे हो तो लॉन्ग टाइम में कैपेसिटर भी फिल्टर होता है कि कैपेसिटर शॉर्ट टाइम के लिए एनर्जी जो डिलीवर करता है वह बहुत ही एकदम इंस्टेंट डिलीवर करता है। तो यही कारण है कि कैपेसिटर भी हमारा पैसिव एलिमेंट है, एनर्जी डिलीवर तो करती है लेकिन बहुत ही क्षणिक टाइम के लिए। तो अब एक्टिव है कौन? तो एक्टिव आपका करंट सोर्स हो गया, वोल्टेज सोर्स हो गया आपका। दूसरा और एक और बेस है, एक और बेस क्या है कि अगर जिसमें एम्प्लीफिकेशंस करने की क्षमता हो, अगर वो element having property of internal amplifications, अगर वो एम्प्लीफिकेशंस कर सकती है तो उसको हम एक्टिव एलिमेंट बोल सकते हैं। अब एक्टिव एलिमेंट कैसे बोल सकते हैं? जैसे आपका ट्रांजिस्टर हो गया, तो वो क्या करती है, लो लेवल सिग्नल को हाई लेवल सिग्नल में चेंज कर देती है, तो एम्पलीफिका एम्पलीफाई किया ना। जैसे हमारा कोई एनर्जी, कोई आपका वेव फॉर्म है वो यहाँ पर है और वो एक सर्किट से पास किया और सर्किट इसको ये एम्पलीफाई कर दिया। यहाँ पे आपका वन वोल्ट था और यहाँ से ये लाके इसको पाँच वोल्ट कर दिया। तो जो हमारा सिग्नल था उसका जो एम्पलीट्यूड था वो एक वोल्ट था और ये पाँच वोल्ट कर दिया, तो इसको एम्पलीफाई किया ना। तो अगर ऐसा किसी एलिमेंट के पास प्रॉपर्टीज है तो उस एलिमेंट को भी हम लोग एक्टिव एलिमेंट बोल देंगे। तो आपका जो एम्पलीफायर है वो एम्पलीफायर आपको आ, आपका हो सकता है एक्टिव एलिमेंट। तो पूछ सकता है कि एम्पलीफायर कौन सा एलिमेंट है, तो एम्पलीफायर आपका एक्टिव एलिमेंट है और बाकी आपका वोल्टेज सोर्स और करंट सोर्स एक्टिव एलिमेंट हैं ही। बस इतना नॉलेज होना आपके लिए काफ़ी है एक्टिव और पैसिव का जो क्वेश्चन है। तो एक्टिव इससे ज़्यादा नहीं पूछता है यहाँ पे आपके एग्जाम में। तो ठीक है, यहाँ तक क्लियर होना चाहिए कि एक्टिव एलिमेंट के जो प्रोसेस है वो दो पे डिपेंड है, या तो वो एनर्जी डिलीवर करती हो लॉन्ग टाइम के लिए या वो इंटरनल एम्पलीफिकेशंस की प्रॉपर्टीज उसमें शामिल हो। तो यहाँ पे है कि अगर आपका इंडिपेंडेंट एक्टिव एलिमेंट का एग्जाम्पल है तो ये सब होता है इंडिपेंडेंट, क्योंकि इसको किसी से डिपेंडेंट नहीं होती है, वोल्टेज सोर्स और current source independent active element है। लेकिन जो आपका ट्रांजिस्टर है या ऑप एम्प है ये आपका डिपेंडेंट एक्टिव एलिमेंट है। तो इतना डीप आपसे नहीं पूछेगा, बस आपसे ये पूछेगा कि इसमें से एक्टिव और पैसिव एलिमेंट कौन है। क्लियर है? तब भी एक नॉलेज के लिए आप जान लीजिए कि जो एलिमेंट होते हैं वो दो टाइप के होते हैं, एक इंडिपेंडेंट एलिमेंट है और एक डिपेंडेंट एलिमेंट है। तो यहाँ पे दोनों के एग्जाम्पल दे दिया गया है। नॉर्मली आप इतना ध्यान रखिएगा कि वोल्टेज, करंट, ये और ट्रांजिस्टर, ऑप एम्प, ये सब आपका एक्टिव एलिमेंट है। इतना सफिशियंट है आपके एग्जाम में नंबर लाने के लिए। आगे बढ़ते हैं। अब पैसिव एलिमेंट क्या है? तो जो एक्टिव नहीं है वो पैसिव है। एलिमेंट दो ही टाइप के हैं। तो वो एलिमेंट जो एनर्जी डिलीवर नहीं करती है उसको बोलते हैं पैसिव एलिमेंट। क्लियर यहाँ पे? जैसे रजिस्टर, ये एनर्जी लेती है। एक जो बल्ब है वो क्या करती है, जो करंट जो पास करती है वायर में, तो उस मतलब एनर्जी लेके करंट पास कर रही है, उसमें से कुछ एनर्जी रजिस्टर क्या की बाहर निकाल दी हीट के फॉर्म में, लाइट के फॉर्म में। तो रजिस्टर वहाँ पे क्या कर रही है, एनर्जी एब्जॉर्ब कर रही है। या जैसे बल्ब हो गया, तो ये सब आपका कैपेसिटर हो गया, इंडक्टर हो गया आपका, ये सब आपका पैसिव एलिमेंट है। तो जो एनर्जी डिलीवर नहीं करती है वो आपका पैसिव है, जो डिलीवर करती है लॉन्ग टाइम के लिए वो आपका एक्टिव एलिमेंट है। तो ये सब कुछ कुछ पॉइंट है जिसके आधार पे हम आगे बढ़ सकते हैं, एलिमेंट को अच्छे से समझ सकते हैं। क्योंकि विदाउट एलिमेंट को समझे अगर आप सर्किट थ्योरी पढ़ रहे हैं तो एक तरह से बिना बेस का घर बना रहे हैं आप, कि घर का बेस कुछ भी नहीं है और आप उस पर घर बनाना शुरू कर दिए। क्योंकि एलिमेंट के बेस पर ही पूरा पूरा Network Theory डिपेंडेंट है। आप, आप सोच के देख लीजिए कि अगर जहाँ पे रजिस्टर की बात ना हो, इंडक्टर की बात ना हो, कैपेसिटर की बात ना हो, वोल्टेज करंट की बात ना हो, वहाँ पे नेटवर्क सर्किट है ही नहीं। कि पूरे नेटवर्क सर्किट में यही पांचों में से कुछ ना कुछ मिलते रहेंगे हमेशा आपको। और जब ये पांचों चीज़ें के बारे में अगर आपको डीप नॉलेज नहीं है तो वो क्वेश्चंस कैसे बनेगा आपको। तो आप यहाँ से एकदम क्लियर कट समझ सकते हैं कि सबसे पहले ज़रूरी हमें है कि जो जो एलिमेंट हमारे सर्किट में दिखने वाला है उस एलिमेंट को डीपली हम समझ लेते हैं। फिर जब क्वेश्चंस करने की बारी आएगी तो ठीक है, क्वेश्चन जो मिलेगा सामने वो करेंगे और उसका हम लोग जो प्रोसेस है वो भी समझेंगे। और एक एक क्वेश्चंस को हम लोग दो दो तीन तीन तरीके से बनाने का प्रयास करेंगे कि जैसे एक लॉन्ग प्रोसेस होता है, एक शॉर्ट ट्रिक होता है। तो सबसे पहले एक लॉन्ग प्रोसेस से बनाएंगे, उसके बाद जब वो हम नॉलेज आ जाएगा हम फिर शॉर्ट ट्रिक से बनाएंगे कि विदाउट कैलकुलेशंस क्वेश्चंस एग्जाम में कैसे बनाते हैं, वो ट्रिक भी हम आपको बताएंगे। ताकि जैसे DMRC एग्जाम देते हैं तो वहाँ पे नंबर ऑफ क्वेश्चन ज़्यादा होते हैं और टाइम ड्यूरेशन काफ़ी कम होता है। तो वहाँ पे अगर आप जाते हैं लॉन्ग प्रोसेस से तो बहुत दिक्कत हो जाएगी बनाने में आपको, तो एग्जाम से से बाहर निकल जाइएगा आप। तो इसलिए अगर वहाँ पे जाना है तो शॉर्ट ट्रिक जाना ज़रूरी है। लेकिन हाँ, शॉर्ट ट्रिक उसी को काम आता है जो लॉन्ग ट्रिक जानता है। ऐसा नहीं कि जो लॉन्ग नहीं पढ़ा और शॉर्ट, शॉर्ट पढ़ लेगा, ऐसा पॉसिबल नहीं है। तो सबसे पहले लॉन्ग पढ़ना पड़ेगा, उसके बाद हमें शॉर्ट ट्रिक जो क्वेश्चंस होते हैं वो पढ़ने पड़ेंगे। तो Network Theory में जो क्वेश्चंस अगर आपको बनना शुरू हो गया तो आपको ELECTRICAL का सब सब्जेक्ट आपको बहुत ईजी लगेगा समझने में, और ELECTRONICS का भी, क्योंकि ELECTRONICS में भी आगे चलने के बाद में ये एलिमेंट की बात करेंगे, थोड़ा सा और डीप जाएंगे इलेक्ट्रॉन्स होल्स लेवल पे।
क्लियर है? तो अब जब नेक्स्ट लेक्चर हमारा आएगा उस लेक्चर्स में हम बात करेंगे रजिस्टर की बात करेंगे हम। तो अगले लेक्चर्स में सिर्फ रजिस्टर पढ़ने में हमें एक घंटे से ऊपर लग जाएंगे कि रजिस्टर बहुत बड़ा टॉपिक है। और आप देखते हैं कॉमन की वोल्टेज ओम्स लॉ जो देखते हैं वो पूरा पूरा रजिस्टर पे ही डिपेंडेंट है। तो ओम्स लॉ अभी तक हम लोग एक फॉर्म पढ़े हैं। ओम्स लॉ हम लोग क्या पढ़ते हैं, V equal to I R. तो सिर्फ ये सफिशियंट नहीं होता ना, यहाँ पे आपका J equal to sigma E, ये भी रेजिस्टेंस है आपका, तो ये सब आपका, सॉरी ये भी आपका ओम्स लॉ ही है। तो हम अगले लेक्चर्स में पढ़ेंगे कि ओम्स लॉ क्या है, उसको कैसे हम एक इंजीनियर की लैंग्वेज में समझ सकते हैं, क्योंकि जो बच्चा नाइन्थ और टेंथ पढ़ा होगा उसको भी ओम्स लॉ यही पता होगा, और आप डिप्लोमा कर लिए और बीटेक कर लिए आपको भी यही ओम्स लॉ पता है, तो फिर दोनों में क्या डिफरेंस है? आप electrical इंजीनियर हैं, ELECTRONICS ENGG हैं, फिर भी आपको ओम्स लॉ इतना ही पता है, तो फिर कोई डिफरेंस ही नहीं हुआ। आप तो सिंपल एक जो नाइन्थ टेंथ का सिलेबस था वही आपको नॉलेज अभी भी है। तो इसको कैसे हम डिफरेंस बनाएंगे? जो आपका एक फील्ड थ्योरी होता है, एक सर्किट थ्योरी होता है। तो फील्ड थ्योरी में क्या नियम है, सर्किट थ्योरी में क्या नियम है, इसका टाइम के साथ में क्या डिपेंडेंट है, टाइम पे ये सर्किट में जो रेजिस्टेंस है उसकी वैल्यू बढ़ती है घटती है, इंडक्टर का क्या प्रॉपर्टीज है, कैपेसिटर का क्या प्रॉपर्टीज है, बहुत कुछ है इसमें आगे पढ़ने के लिए, और जो कि अभी तक आपको कन्फ्यूजन ही रहा होगा सब टॉपिक पे। तो अब, अब आगे लेक्चर जब आएगा उसमें आपका सारा कन्फ्यूजन एक एक करके दूर हो जाएगा। बस आप लेक्चर्स में बने रहिए। अगर आप अभी तक सब्सक्राइब चैनल को नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि जो भी अपडेट वीडियो आता रहेगा वो आपको मिलता रहेगा। ठीक है, अगर कोई डाउट हो या कुछ अगर कहना हो तो आप कमेंट कर सकते हैं, या हमारे कोचिंग का जो व्हाट्सअप नंबर है या कॉल पे है, आप उस पर जो भी पूछना है आप पूछ सकते हैं। ये ऑफिस का जो मेन नंबर है nine zero one five seven eight one triple nine, या आप कमेंट भी कर सकते हैं, या आप हमारा जो सेंटर है दिल्ली में, ये लक्ष्मी नगर में सेंटर है, हमारा ऑफलाइन सेंटर है, और आप यहाँ पे क्लास में कुछ डाउट है या पूछना चाहते हैं तो क्लास भी आके कुछ डाउट पूछ सकते हैं अपना, तो इसमें कोई इशू नहीं है। अगर आप दिल्ली से बाहर हैं तो आप मैसेज के थ्रू पूछ सकते हैं, या कोई भी डाउट हो तो पूछ सकते हैं। क्लियर है? हम मिलते हैं कल के लेक्चर्स में रजिस्टर के साथ में। ठीक है, थैंक यू।